मूसलाधार बारिश के चलते एक वीर योधा के शव को अंतिम संसकार के लिए केबल ट्रॉली से लेकर जवाना पड़ा पतादे की गुरवार श्राम 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भाग करने वाले वीर योधा गोपाल कंज बनस्ते का निधन हो गया था जिनके अंतिम संसकार में बारिश के चलते देरी हो गई उत्राखंड के नैनीताल जिले में बारिश का दौर जारी है जिसके चलते नदी नाले सब उफान पर है लगातार बारिश के चलते आम जन जीवन अस्तव्यस्त हो गया है मुसलाधार बारिश के चलते रानी बाग के दानी जौला गाउं में भारत पाकिस्तान युद्ध के वीरियोध्धा के शव को अंतिम संसकार के लिए केबल ट्रॉली से लेकर जाना पड़ा भारत पाकिस्तान युद्ध में प्रतिभाग करने वाले वीर योधा गोपाल जंग रानी बाग के दानी जाला गाहों में रहते थे और वे लंबे समय से भीमारी से परिशान थे उनके दो बेटे हैं जो वर्तमान में सेना में सेवारत हैं शुक्रवार को जब उनका शव अंतिम संसकार के लिए रानी बाग लाया जाना था तो गोला नदी के उपफान पर होने के कारण रास्ता बंध हो गया ऐसे में शव को केबल ट्रॉली से रानी बाग ले जाना पड़ा देख रहे है दखल न्यूज